नमस्ते बच्चों, साई राम। बच्चों लास्ट क्लास हमने ए की मात्रा पढ़ा था तो आज हम एक नया चैप्टर पढ़ेंगे। आज हम क्या पढ़ेंगे? ऐ की मात्रा, ठीक है? आज हम ऐ की मात्रा पढ़ेंगे। ये देखिए, ये है ऐ, ठीक है? तो ए की मात्रा हम कैसे लिखते थे? सपोज क ए की मात्रा के, तो क ऐ की मात्रा हम कहेंगे कई। क ये है ऐ की मात्रा, ठीक है? ये है ए की मात्रा और ये है ऐ की मात्रा, ठीक है? कई, खई, गई, ठीक है? जो ऐ की मात्रा है, ए की मात्रा, ऐ की मात्रा, बोथ हम वर्णों के ऊपर लिखते हैं, ठीक है? तो बच्चों अभी हम कुछ शब्दों को पढ़ेंगे। ऐ की मात्रा वाले शब्द, थैला, थ ऐ की मात्रा, ल आ की मात्रा, थैला। थैला क्या है? बैग, थैला, ठीक है? नेक्स्ट मैना, म ऐ की मात्रा, न आ की मात्रा, मैना, ये मैना है। उसके बाद बेल, ब ऐ की मात्रा, ल, बेल, ठीक है? कैसे लिखेंगे? ब ऐ की मात्रा, ल, बेल, ठीक है? और पैसा, पैसा हम कैसे लिखेंगे? प ऐ की मात्रा, स आ की मात्रा, यह है पैसा, ठीक है? और एक बार हम कहेंगे थैला, थ ऐ की मात्रा, ल आ की मात्रा, थैला। मैना, म ऐ की मात्रा, न आ की मात्रा, मैना। बेल, ब ऐ की मात्रा, ल, बैल, ठीक है? फिर पैसा, प ऐ की मात्रा, स आ की मात्रा, पैसा, ये है बेल, ये पैसा, ठीक है?
तो अभी हम रीडिंग प्रैक्टिस करेंगे कुछ शब्दों को पढ़कर। तो पहला लाइन जो है, यहाँ पर पहला अक्षर पर ऐ की मात्रा लगाया गया है। पैर, प, ऐ की मात्रा, र, पैर, ठीक है। बैर, ब, ऐ की मात्रा, र, बैर। तैर, त, ऐ की मात्रा, र, तैर। तैर क्या है? तैरना, ठीक है, तैर, स्विमिंग। सैर, स, ऐ की मात्रा, र, सैर। सैर करना मतलब घूमना, ठीक है। पैर, बैर, तैर, सैर। नेक्स्ट लाइन, पहला अक्षर पर ऐ की मात्रा लगाया गया है, दूसरा अक्षर पर आ की मात्रा। मैदा, म, ऐ की मात्रा, द, आ की मात्रा, मैदा। मैदा से मम्मी पूरी बनाती है और मिठाई भी बनाती है। यस और नो? ओके, देन पैदा। पैदा होना यानी जन्म होना। प, ऐ की मात्रा, द, आ की मात्रा, पैदा। प, ऐ की मात्रा, द, आ की मात्रा, पैदा। नेक्स्ट नैना। न, ऐ की मात्रा, न, आ की मात्रा, नैना। न, ऐ की मात्रा, न, आ की मात्रा, नैना। फिर मैना। म, ऐ की मात्रा, न, आ की मात्रा, मैना, ठीक है। मैदा, पैदा, नैना, मैना। नेक्स्ट तैराक। त, ऐ की मात्रा, र, आ की मात्रा, क, तैराक, ठीक है। ये तीन अक्षर वाले शब्द आ गए। तैराक मतलब जो तैरते हैं, ठीक है। नेक्स्ट मैदान। म, ऐ की मात्रा, द, आ की मात्रा, न, मैदान।
मैदान मतलब ग्राउंड, मैदान, ठीक है। नेक्स्ट हैरान, ह ऐ की मात्रा र, आ की मात्रा न, हैरान, हैरान रह जाना हम कहते हैं ना। नेक्स्ट शैतान, श ऐ की मात्रा त, आ की मात्रा न, शैतान, ठीक है। तो बच्चों अभी हम और कुछ शब्दों को बोलकर अंतर समझेंगे, जैसे ऐ की मात्रा लगाकर लिखने से इसका मीनिंग चेंज हो जाता है, जैसे फेल, फेल, ठीक है, फेल, फेल, फेल होना और फैल जाना। वैसे ही बेल, बेल, थल, थैला, शेर, शेर, विष, विषैला, कस, कसेला, ठीक है। अभी हम नैनीताल की सैर ये पढ़ेंगे और हम देखेंगे कि नैना, वैभव, शैलजा और कैलाश कैसे नैनीताल गए और वहाँ पर क्या-क्या किए। यहाँ पर बहुत सारे ऐ की मात्रा वाले शब्द हैं, तो हम आ, उसको ध्यान में रखते हुए पढ़ेंगे। ओके, नैना, शैलजा, कैलाश और वैभव नैनीताल गए। कहाँ गए? नैनीताल। एक बहुत ही सुंदर जगह है, घूमने की जगह है नैनीताल, ठीक है। नैनीताल बहुत खूबसूरत शहर है, तो नैनीताल बहुत ही खूबसूरत शहर है। वे कैमरा भी ले गए। तो हम जहाँ भी जाते हैं हम कैमरा लेकर जाते हैं, या फिर हमारे जो मोबाइल है, मोबाइल फ़ोन से हम फ़ोटो खींचते हैं, बहुत सारे फ़ोटो खींचते हैं, तो वो भी कैमरा लेकर गए, ठीक है। वैभव, वैभव ने नैनीताल के चित्र लिए। चित्र लिए मीन्स वो फोटो खींचे, बहुत सारे फोटो खींचे। तो वैभव ने नैनीताल के चित्र लिए। फिर चित्र देखकर सभी हैरान हुए, सभी हैरान हो गए कि कितना सुंदर सुंदर चित्र है, ठीक है।
एक दिन वे झील के किनारे सैर करने गए। तो एक दिन वो कहाँ गए? झील के किनारे सैर करने गए, ठीक है। वे नैया में भी बैठे। तो झील में वहाँ पर नैया था तो नैया में भी वो लोग बैठे, ठीक है। तो बच्चों अभी हम यहाँ पर ऐ की मात्रा वाले शब्दों को देखेंगे। नैना, शैलजा, कैलाश, वैभव, नैनीताल, कैमरा, हैरान, नैया, बैठे, शेर। ये सब है ऐ की मात्रा वाले शब्द, ठीक है। तो आप भी ये पढ़कर प्रैक्टिस कीजिए। तो फिर क्या हुआ नेक्स्ट हम देखेंगे। वे सब नैया में भी बैठे और नैना ने कहा, भैया कितना मज़ा आ रहा है। ये देखिए चारों यहाँ पर है। तो नैना ने क्या कहा, भैया कितना मज़ा आ रहा है। वो लोग घूम रहे थे तो आप सबको भी घूमने में बहुत मज़ा आता है, वैसे ही वो लोग भी एंजॉय कर रहे थे। नैना ने कहा, भैया कितना मज़ा आ रहा है। अचानक वैभव का पैर फिसल गया। अचानक क्या हुआ, देखिए पास में दो झील था, पानी में वैभव का पैर फिसल गया, ठीक है। वो झील में गिर पड़ा। तो झील में जो पानी था वहाँ पर वो गिर गया। फिर क्या हुआ, कैलाश एक बढ़िया तैराक था। तैराक का मतलब क्या है, उसको तैरना आता था, ठीक है। तो वो बढ़िया तैराक था। वो तैर कर गया और वैभव के साथ वापस आ गया। वह तैर कर गया और वैभव के साथ वापस आ गया। वो तैर कर गया और वैभव को लेकर आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम ऐ की मात्रा वाले शब्दों को देखेंगे। नैना, भैया, है, वैभव, पैर, कैलाश, तैराक, तैरकर, वैभव, ये सब है ऐ की मात्रा वाले शब्द, ठीक है।
और आप ये पढ़कर प्रैक्टिस कीजिए। अभी हम उत्तर लिखेंगे। आप भी देखिए अपना बुक एक्सरसाइज। सही उत्तर चुनकर टिक लगाइए, ठीक है? सही उत्तर चुनकर टिक लगाइए। वैभव ने कहाँ के चित्र लिए? हमने अभी पढ़ा था, आप सबको याद होगा, नैनीताल के शेर के। तो वैभव ने कहाँ के चित्र लिए? नैनीताल के या शेर के? नैनीताल के। वो लोग घूमने नैनीताल गए थे, नैनीताल के चित्र लिए। ख, किसका पैर फिसल गया? किसका पैर फिसल गया बच्चों? अभी हमने आपको बताया था, वैभव का पैर फिसल गया और वो झील में गिर पड़ा। करेक्ट। किसका पैर फिसल गया? वैभव का पैर फिसल गया। कौन बढ़िया तैराक था? ग, कौन बढ़िया तैराक था? नैना, कैलाश। बच्चों कौन बढ़िया तैराक था? कैलाश। कैलाश एक बढ़िया तैराक था, ठीक है। तो आप सबने टिक किया। और एक बार मैं करके कहती हूँ, वैभव ने कहाँ के चित्र लिए? नैनीताल। किसका पैर फिसल गया? वैभव का। कौन बढ़िया तैराक था? कैलाश। आप सबने कर लिया? ओके। नीचे दिए शब्दों में से ऐ की मात्रा वाले शब्द ढूंढकर लिखिए। ओके, तो आप ऐ की मात्रा वाले शब्द ढूंढकर लिखिए। हम देखेंगे ऐ की मात्रा वाले शब्द। तो ये देखिए, ये है ऐ की मात्रा, मैदान, म ऐ की मात्रा, द आ की मात्रा, न, मैदान, ठीक है। ये एक ऐ की मात्रा वाले शब्द है, तो ये आप लिखिए। नेक्स्ट, सपेरा, ये ऐ की मात्रा वाला शब्द वाले शब्द नहीं है, ये ए की मात्रा वाले शब्द है। नेक्स्ट, हैदराबाद, ह ऐ की मात्रा, द र आ की मात्रा, ब आ की मात्रा, द, हैदराबाद, ठीक है। यस, ये ऐ की मात्रा वाले शब्द है।
तो ये भी हम लिखेंगे। फर्स्ट वन मैदान, सेकंड हैदराबाद, नेक्स्ट बेला, ये ऐ की मात्रा वाले शब्द नहीं है। गवैया, यस, ये ऐ की मात्रा वाले शब्द है। ग ब ऐ की मात्रा, य आ की मात्रा, गवैया, ठीक है। नेक्स्ट अपने, ये ए की मात्रा वाले शब्द है तो ये हम नहीं लिखेंगे। नेक्स्ट ये है ऐ की मात्रा वाले शब्द, प ऐ की मात्रा, द ल, पैदल, ठीक है। नेक्स्ट सपने, ये ए की मात्रा है, ऐ की मात्रा वाले शब्द नहीं है। नेक्स्ट शैतान, श ऐ की मात्रा, त आ की मात्रा, न, शैतान। तो पांच ऐ की मात्रा वाले शब्द हैं, हमने ढूंढ लिया। मैदान, हैदराबाद, गवैया, पैदल, शैतान, ठीक है। तो ये हम लिख लेंगे। फर्स्ट आप लिखिए मैदान, सेकंड हैदराबाद, थर्ड गवैया, फोर्थ पैदल, फिफ्थ वन शैतान, ठीक है। नेक्स्ट, चित्र देखकर वाक्य पूरे कीजिए और उन्हें पढ़िए। डैश लेकर चल, ये क्या है? ये थैला है, करेक्ट। थैला लेकर चल, थैला लेकर चल। वैभव के पास डैश है, ये क्या है? ये कैमरा है। क ऐ की मात्रा, म र आ की मात्रा, कैमरा। तो वैभव के पास कैमरा है। अभी लिख लीजिए। नेक्स्ट, ग डैश देश की रक्षा करते हैं, ये कौन है? ये है सैनिक, करेक्ट।
सैनिक देश के, देश की रक्षा करता है। सैनिक देश की रक्षा करता है। ठीक है, कल हम फिर से ये डिस्कस करेंगे। तो आज हमने क्या क्या पढ़ा बच्चों? आज हमने कुछ ऐ की मात्रा वाले शब्दों को पढ़ा, थैला, मैना, बेल, पैसा। और उसके बाद रीडिंग प्रैक्टिस के लिए हमने ये सब शब्दों को भी पढ़ा। और उसके बाद नैनीताल की सैर हमने पढ़ा कि नैना, शैलजा, कैलाश और वैभव कैसे नैनीताल घूमने गए और वो क्या क्या किए। ठीक है, उसके बाद हमने बुक एक्सरसाइज भी डिस्कस किया। हम नेक्स्ट क्लास फिर से और एक बार रिवीजन करेंगे book exercise and class work लिखेंगे। ठीक है, और चित्र देखकर वाक्य पूरे कीजिए, ये भी हमने किया। तो ये सब आप थोड़ा रिवाइज कीजिए, पढ़ लीजिए। नेक्स्ट क्लास हम फिर से दोहराएंगे, उसके बाद क्लास वर्क लिखेंगे। ठीक है, तो धन्यवाद बच्चों।